Hello and good morning. कल हम लोगों ने बहुत ही सार्थक बातचीत की Brand को लेकर और आज हम लोग बात करेंगे Brand Ambassador को लेकर। जब मैं कमेंट सेक्शन पढ़ रहा था तो एक हमारे युवा मित्र ने कमेंट किया कि Brand Ambassador पे भी एक video बनाई, और ये काफ़ी व्यवहारिक भी बात है कि Brand को अगर जान लिए हैं तो फिर Brand Ambassador को भी हम लोग बहुत आसानी से जान जाएंगे। अब ये Brand Ambassador होते क्या हैं या इनको क्यों कंपनी हायर करती है, इनके क्या फ़ायदे कंपनी को मिलती है और किसी भी Brand को क्या फ़ायदा होता है किसी Brand Ambassador को हायर करके, ये सारी बातें हम जानेंगे। लेकिन इससे पहले if you have not subscribe to the channel then please do it. It will help the channel to grow also and it will also work as a motivation. Now let us start the topic. But before actually kick starting the topic, yesterday we were discussing about Brand. Then what is it? We have dealt in detailed manner in the yesterday video, but one or two point I will add to that point because, uh, after making that video that 2-3 points comes to my mind. So I think that I should put this topic in the today's video. कल हम लोगों ने बहुत अच्छे से बात की कि Brand क्या होता है। Brand में एक चीज और मैं बता दूं कि Brand की जो मुनाफा है और Brand की जो लागत मनी है, यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है और जो प्रॉफिट है, उसके बीच में ह्यूज मार्जिन होता है और उसी मार्जिन में से वह समय समय पे ऑफर देता है और वह ऑफर कस्टमर को अट्रैक्ट करता है और आकर्षित करता है ताकि वह प्रोडक्ट को खरीदे। तो एक यह भी Brand में होता है कि Brand के पास इतनी मुनाफा का स्पेस होता है कि वह ऑफर दे सके। Brand की एक अपील होती है, वो नेशनल लेवल की हो सकती है, इंटरनेशनल लेवल की हो सकती है, यानी कि कोई Brand पूरे इंडिया में भी हो सकता है, कई देशों में भी हो सकता है, जैसे कोको कोला है, थम्स अप है, एप्पल है, नाइकी है, इस तरह के कई Brand, सैमसंग है, एलजी है, जो कि इंटरनेशनल लेवल पे उपलब्ध है, यानी कई राष्ट्रों में है। तो Brand की जो उपलब्धता है या उसकी जो आ, आप शोरूम देखेंगे बड़े-बड़े, वह एक देश में भी हो सकता है और कई देशों में भी हो सकता है। तो ये भी एक Brand की पहचान है। उसके बाद Brand में एक चीज़ और जो बहुत महत्वपूर्ण आती है कि प्राइस फैक्टर। Brand को लेते समय लोगों को टेंशन प्राइस को लेकर नहीं होती है। They are already have a knowledge of that price and they feel justified to pay that price. Why? Because कि Brand चाहे पटना में बिक रहा हो या केरला में बिक रहा हो, उसका रेट सेम होता है। अगर उसमें स्टेट का टैक्स या कोई टैक्स, लोकल टैक्स अगर ना लग रहा हो तो उसकी जो अपनी मनी है वह सेम होगी। इसलिए लोगों को विश्वास होता है कि यह कुछ भी गलत नहीं हो या कुछ भी अनर्गल मुझसे लिया नहीं जा रहा। तो एक प्राइस फैक्टर भी Brand के लिए मायने रखता है Brand की रिकॉग्निशन में। Now coming to our main topic, that is brand ambassador. What is the brand ambassador?
और आप लोग जानते होंगे कि कई सारे Brand हैं, उनके आप जब विज्ञापन देखते होंगे, आप देखते होंगे कि कोई खास व्यक्ति जो है उन Brand को इंडोर्स कर रहा है और उसको विज्ञापित कर रहा है, उसके लिए कुछ शब्द बोल रहा है, उसके लिए एक्टिंग कर रहा है, उसके लिए ड्रामा कर रहा है, उसके लिए कुछ नाच गाने कर रहा है। So who are these people? These people are actually the brand ambassador who are working on behalf of that product. लेकिन ये काम क्यों करते हैं? ऑफ कोर्स यह Brand जो है, जितने भी Brand है, वह अच्छी खासी मनी जो है, पैसे जो है, इन Brand Ambassador को देते हैं कि आप मेरे उत्पाद का प्रचार प्रसार और इसके बिहाफ में कुछ लाइंस बोलिए, आप इसका फोटो से प्रचार करिए, आप इसका वीडियो से करिए, आप विज्ञापन में आके करिए या अपने ट्विटर हैंडल से कुछ ट्वीट करिए। तो एक सर्टेन सेट ऑफ मनी लेते हैं ये Brand Ambassador, then after वह प्रचार करते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि मनी ही इन्वॉल्व हो, कोई कॉज भी हो सकता है। जैसे कि पल्स पोलियो के Brand Ambassador के रूप में जब अमिताभ बच्चन आए तो उन्होंने उसके लिए कोई पैसा नहीं लिया या एक रुपया मात्र सिंबल के लिए लिया, ऐसा लोग बताते हैं। तो कई बार आप सिंबॉलिक रूप से एक या दो रुपया लेते हैं ताकि यह ना हो कि मैं बहुत फ्री में काम करता हूं, लेकिन मुख्य मुद्दा यह होता है कि आप उस कॉज से जुड़े होते हैं या उस कॉज को फील करते हैं। कोरोना में कई सारे Brand Ambassador बिना पैसे लिए काम किए। तो <clears throat> ये सब बातें थी जो Brand Ambassador से जुड़ी हुई थी। अब Brand Ambassador की खूबी क्या होती है जिसके लिए ये Brand जो है उस Brand Ambassador को हायर करता है या उस Brand Ambassador को अपने साथ जोड़ता है। तो जाहिर सी बात है कोई भी Brand Ambassador होगा तो वो लंबे समय से सक्रिय होगा, यानी कि कोई भी जो कंपनियां हैं उनको पहचान, Introduction की ज़रूरत होती है। अगर कोई नई कंपनी फॉर्म की है तो वह शुरुआती देव, शुरुआती समय में संघर्ष कर रही होती है पहचान के लिए, पॉपुलैरिटी के लिए, लोग उनके बारे में जाने, चर्चा करें, परिचर्चा करें, इसके लिए। साथ ही साथ ना सिर्फ यहीं तक बल्कि इससे आगे भी acceptability के लिए, ताकि स्वीकार्य हो वो प्रोडक्ट, इन सारी चीज़ों के लिए वह कंपनी परेशान होती है, वह चाहती है कि ये सब चीज़ें मिले। जबकि Brand Ambassador के पास पहले से ये सब कुछ होता है। यानी कि अगर हम अमिताभ बच्चन पे उदाहरण के तौर पर ले रहे थे, उनको अगर फिर से उदाहरण के तौर पर ले तो अमिताभ बच्चन काफ़ी लंबे समय से टीवी के साथ ही फिल्म इंडस्ट्री में सक्रिय हैं, यानी उनकी एक क्रेडिबिलिटी फैक्टर, एक विश्वसनीयता है कि if something, some message is said by the Amitabh Bachchan then it will be correct, it will be true, it will be valid. तो एक उनकी पहचान है, एक acceptability है, एक रिकॉग्निशन है उनकी, लोग स्वीकार करते हैं उनको, he is a popular hero, वो सदी के महानायक के तौर पर स्वीकार है।
गांव में चल जाएं, छोटे-छोटे शहरों में चल जाएं, लोग उनको जानते हैं। He has popularity and recognition across the ages, across the continent. एक ही देश में नहीं, कई देशों में वो पहचाने जाते हैं। और भारत में तो सारे लोग, मतलब कि हर आदमी अगर कह लें तो उनको जानते होंगे। हो सकता है गांव के इलाके या रिमोट एरिया के ना जानते हो, लेकिन फिर भी बहुत बड़ी संख्या में लोग उनके फैन फॉलोइंग के रूप में हैं। तो जो Brand Ambassador है उनकी एक लंबी चौड़ी फैन फॉलोइंग भी होती है, फैन उनको पहचानते हैं, उनकी पॉपुलैरिटी होती है। रातों रात अगर वो कोई बात बोलते हैं, कोई ट्वीट करते हैं, मास मीडिया पर आके कुछ अपनी बातें कहते हैं, तो लोग उसको गंभीरता से लेते हैं, सीरियसली लेते हैं और उस पर एक्ट करते हैं। सबसे बड़ी बात है कि एक्शन इज मस्ट, और वह एक्शन Brand Ambassador के खासियत होती है। Brand Ambassador की खासियत होती है कि whenever he says something in the mass media platform, through the advertisement, through the newspaper, through the articles, through the tweet, through the Facebook post, then people used to take action, और people used to take at least seriously to those point that if some sort of personality is saying something, then it will have some substance over it. कुछ वजन तो है। उसके बाद ये सब चीजें तो है ही, और उसके अलावा एक हिस्टोरिकल ट्रैक रिकॉर्ड है, सक्सेस रेट है। These people are recognised as a success figure. Success figure यानी कि इन्होंने अपने मेहनत से, दमखम से, क्रेडिबिलिटी से, तारतम्यता से, रेगुलरिटी से जो बॉलीवुड है उसमें एक सक्सेस स्टोरी स्थापित की है। These personality are seen as a success symbol in the society कि अगर एक्टर बनना है तो इस कद का बनो, पॉपुलर बनना है तो इस कद का बनो, पैसे कमाना है तो देखो सत्तर के उम्र में भी, सत्तर से पार के भी उम्र में कितना पॉपुलर है कोई व्यक्ति, कितना एक्टिव है कोई व्यक्ति। हेल्दी बनना है तो उनके जैसे बनो कि इस उम्र में भी कितना सक्रिय है। तो this particular symbol is a success symbol also, popularity symbol also. तो इस तरह से कई ऐसी खूबियां हैं इन Brand Ambassador में जो कि कोई भी Brand को चाहिए होता है। हर Brand चाहता है कि वो पॉपुलर हो, एक्सेप्टेबल हो, एक सक्सेस के रूप में उसको देखा जाए और उसको एक यूजिबिलिटी के तौर पर लिया जाए और उसको लोग इसलिए प्रयोग करें कि उसमें कुछ ना कुछ खासियत, एक विश्वसनीयता है, ट्रस्ट है, और यह पहले से Brand Ambassador के पास होता है। So whenever this particular brand ambassador used to endorse any product, then of course all these qualities are helpful for the new product to gain the height in the market, to gain the acceptability in the market, to gain the popularity in the market. This particular endorsement used to propel the demand in the market. अचानक से जब इस बड़े कद के व्यक्ति का जब हाथ पड़ता है या वह इसकी अनुशंसा करते हैं, प्रशंसा करते हैं टेलीविजन चैनल पर आके, तो रातों रात उस प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ जाती है, पॉपुलैरिटी बढ़, बढ़ जाती है, सेल्स की ग्रोथ बढ़ जाती है और वह प्रोडक्ट मार्केट में स्थापित होता है, वह चार्ट में आ जाता है, यानी कि वन टू टेन में आ जाता है। तो ये सब फायदे मिलते हैं किसी भी प्रोडक्ट को Brand Ambassador को हायर करने में। अब सवाल यह आता है कि क्या Brand Ambassador जो है वह किसी एक क्षेत्र से ही होंगे? जैसे बॉलीवुड का मैंने उदाहरण लिया, ऑफ कोर्स नॉट. यानी कि जो Brand Ambassador हैं वह सिर्फ बॉलीवुड से नहीं हो सकते हैं, वह खेल से भी हो सकता है। खेल में साइना नेहवाल है, विराट कोहली है, उसके बाद आप धोनी है, इस तरह के कई सारे नाम को आप ले सकते हैं। This are very popular faces across the mass media platform, बहुत पॉपुलर हैं। And the people used to see their advertisement and the people are attracted towards that advertisement once they are seeing these faces on the mass media platform. तो ये आपको मैंने बताया कि खेल से भी हो सकते हैं। उसके अलावा आपको मैंने बता रखा है, if you are not aware then तीन तरह के चीज़ों का विज्ञापन होता है। एक प्रोडक्ट जो कि वस्तु हो जाते हैं, जिसमें से घर के तमाम चीज़ें जो आप देख रहे होंगे, है ना, एक सुई से लेकर fridge, washing machine, television channel, sorry television channel भी हो सकते हैं, ऑफकोर्स टेलीविज़न सबका होगा ये प्रोडक्ट में। उसके बाद सेवा, चैनल का नाम लिए वो सेवा में आ जाता है, हॉस्पिटलिटी में आ जाता है। उसके बाद होटल इंडस्ट्री है, एलआईसी है, ये सारा सेवा है। विचारों का भी विज्ञापन होता है, यानी सबका साथ सबका विकास एक पॉलिटिकल विचार है, उसका भी विज्ञापन हो रहा है। उसके अलावा और भी कई पॉलिटिकल, कई रिलीजियस विचार हैं, तो विचारों का भी विज्ञापन होते हैं। और Brand जो है वह इन क्षेत्र से भी हो सकते हैं, प्रोडक्ट को विज्ञापित करने के लिए, विचार को विज्ञापित करने के लिए और सेवा को विज्ञापित करने के लिए। तो कई सारे पॉलिटिकल आइडियोलॉजी हैं, पॉलिटिकल विचार हैं, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, उसको प्रचार प्रसार करने के लिए पॉलिटिकल फिगर होते हैं। देश के प्रधानमंत्री जब बड़े-बड़े लोगों के रूप में बड़े-बड़े पोस्टर पर उनके फोटोज होते हैं, तो वह एक पॉलिटिकल शख्सियत है। उनकी जो Brand acceptability है या Brand रिप्रेजेंटेशन है वो पॉलिटिक्स से आता है। उसी तरह से कई सोशल भी हो सकते हैं, कई दूसरे क्षेत्र से भी हो सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ज़रूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति, कोई बंदा किसी क्षेत्र से ही हो। कई बार कई सारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं, this product use to proclaim that they don't need any brand ambassador to endorse their product. They are already so much popular, they are having so much fan following, they have already such acceptability in the market that that is already capable to propel their product. यानी कि वो अपने आप में ही मार्केट में खुद का प्रचार प्रसार करने में सक्षम है, या सक, उनकी सक्रियता इतनी है, उनकी डिमांड इतनी है, उनकी acceptability, acceptability इतनी है कि उनको ज़रूरत नहीं है कि कोई दूसरा Brand Ambassador आकर उनको इंडोर्स करे। आप उसमें उदाहरण ले लीजिए, डेल की कंपनी को ले लीजिए, एप्पल को ले लीजिए, या दूसरे लोगों को Brand के तौर पर नहीं लाते हैं, यानी कोई Brand Ambassador इनके प्रोडक्ट को पर विज्ञापित नहीं करता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इनकी अपनी ही डिमांड बहुत है, ये खुद ही है, अगर ये किसी को काम देते हैं तो वो उस Brand Ambassador को ही फायदा होगा, यानी कि Brand Ambassador इनको ना इंडोर्स करके ये Brand Ambassador को इंडोर्स कर सकते हैं, यानी जिसको देंगे वो रातों रात Brand हो जाता है। इन पे कोई एक्टर आता है, कोई आदमी आता है जो प्रचार प्रसार करता है, लेकिन उसकी उतनी ज़्यादा साख नहीं होती जितनी कंपनी को। यानी कंपनी को लोग ज़्यादा जानते हैं, उसकी पॉपुलैरिटी ज़्यादा है, उसकी acceptability ज़्यादा है, उसकी जो डिस्कशन है, उसकी जो स्वीकार्यता है बहुत ज़्यादा है compare to any of the actor in the advertisement. तो ये एक Brand से जुड़ा हुआ एक कंसेप्ट था, Brand Ambassador से जुड़ा हुआ कंसेप्ट था कि ज़रूरी नहीं है कि हर कंपनी Brand Ambassador को ले। अब कोई कंपनी कैसे चुनती है Brand Ambassador को, what are the factors for the selection of the brand ambassador? तो इसमें जो सबसे मुख्य फैक्टर है, what the message the company want to communicate to the audience, to the viewer, to their consumer, to their user. अगर मैसेज एक्टिव है, एनर्जेटिक है, यंगनेस का है, तो कोई जो Brand Ambassador होगा यंग होगा, खेल से होगा, एक्टिव होगा। लेकिन अगर एक क्रेडिबिलिटी है, एक वेट है, एक हिस्टोरिकल ट्रैक रिकॉर्ड है, विश्वसनीयता है, तो कोई सीनियर या सीजन जो Brand Ambassador है उसको कंपनी हायर करेगी, ताकि उसकी भी इमेज एक सीरियस और एक हिस्टोरिकल, एक वेटेड प्रोडक्ट के रूप में या आइडियोलॉजी के रूप में या एक विचार के रूप में स्थापित हो। तो ये निर्भर करता है कि what the message really the company want to communicate to the audience, on the basis of that message the company use to endorse the brand ambassador. तो ये एक समझ थी कि Brand Ambassador का चुनाव कैसे करते हैं। अब Brand Ambassador क्या जरूरी है सक्सेस के लिए? तो अगर आप नई कंपनी है, आप एक उभरता कंपनी, आपकी पहले से पहचान नहीं है, मार्केट में साख नहीं है, और आप चाहते हैं कि आपको कम समय में सक्सेस मिले, आपको पहचान मिले, लोग आपके बारे में जाने, चर्चा करें, परिचर्चा करें, आप डिस्कोर्स में आए, आप चर्चा में आए, परिचर्चा में आए, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़े, आपकी मार्केट में डिमांड बढ़े, मार्केट में आप रैंकिंग में आए, तो Brand जो एम्बेसडर है वो आपको हेल्प कर सकते हैं। ना सिर्फ आपको हेल्प करेंगे बल्कि आपकी प्रॉफिटेबिलिटी, आपकी डिमांड, आपकी मार्केट में डोमिनेंसी को भी इंक्रीज करने में मदद कर सकते हैं। निर्भर करता है कि क्या आप में यह चाहत है। और जाहिर सी बात है, कोई भी कंपनी आती है जो Brand है, वो एक लेवल के बाद जो सैचुरेशन पॉइंट आ जाता है सेल्स में, प्रॉफिट में, उसको तोड़ने के लिए या बियॉन्ड दी सैचुरेशन लेवल पे जाने के लिए वह Brand Ambassador को हायर करती ही करती है कि once they are in the action उनको फायदा होता है, वह अपने जो सैचुरेशन लेवल है, यानी जो आपका स्तर है पॉपुलैरिटी का या डिमांड का या प्रॉफिट का, उससे आप आगे जा पाते हैं। इसीलिए यह ट्रायल टेस्टेड और प्रूवन मेथड है सक्सेस के लिए किसी भी कंपनी के लिए, किसी भी Brand के लिए जो मार्केट में है, कि once you endorse any brand ambassador you are ultimately going to benefited. इसीलिए कंपनी लाइन लगा लगाई होती है कि कोई Brand जो एम्बेसडर है वो हमारे प्रोडक्ट को इंडोर्स करे, जिससे कि मार्केट में मेरी साख, मेरी दमखम बढ़े। एक और मैं आपको केस स्टडी इसमें बताऊंगा जो बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, वह यह है कि कई Brand ऐसे हैं जिनकी इमेज बहुत अच्छी नहीं होती है, लेकिन ये Brand Ambassador को हायर करके अपने इमेज मेकओवर भी करते हैं। आप देखिए पान मसाला के कई सारे कंपनी हैं, आप देखे होंगे कि इसमें अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान जैसे एक्टर को हायर लिया गया, किसी कारण से बाद में अमिताभ बच्चन ने छोड़ दिया, उसके बाद अजय देवगन वगैरह कलाकार जब काम करते हैं तो इससे जो इमेज है कंपनी की वह अच्छी होती है। यानी कि अगर किसी कंपनी की इमेज, किसी प्रोडक्ट की इमेज बहुत अच्छी नहीं है ड्यू टू वेरियस रीजन, कई कारण हो सकते हैं, लेकिन जब Brand Ambassador एक बार आता है और इन कंपनियों का जब प्रसार करता है प्रसार करता है तो इनकी इमेज अच्छी होती है, इनकी डिमांड बढ़ती है और लोग इनके बारे में सकारात्मक सोचते हैं। तो ये भी फायदा मिलता है कि एक इमेज मेकओवर का भी काम होता है बड़ी-बड़ी Brand Ambassador के द्वारा। तो मुझे लगता है कि अच्छी खासी बातें मैंने आपको बता दी है और फिर मिलते हैं इसी तरह से किसी महत्वपूर्ण विषय के साथ। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें, और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो, कोई टॉपिक पे आप मुझसे सुनना चाहते हैं तो आप कमेंट में भी बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।